कैसे हैं आप दोस्तों, आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं jio का बिल्कुल latest phone Jio Prima 4G। ये काफ़ी अच्छा एक बटन फ़ोन है, काफ़ी अच्छे फीचर्स के साथ आ गया है। चलिए अनबॉक्स करते हैं इसके और देखते हैं इसके कुछ कमाल की फीचर। सबसे पहले यहाँ पे हमें मिलता है jio की सर्विसेज जो हमें इस फ़ोन के अंदर मिलने वाली है। जैसे आपको JioCinema का ऑप्शन मिलने वाला है, JioPay का, और इसके अंदर 600 प्लस चैनल भी आपको मिलने वाले हैं। इसके अंदर आपको Video Calling का ऑप्शन भी मिलता है और भी काफ़ी सारे ऐप्स हैं। बैक पे लिखे हैं इसके कुछ फीचर, जैसे इसके अंदर आपको 2.4 इंच का डिस्प्ले मिलेगा, 1.3 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा Front और बैक, और 1800 mAh का बैटरी मिलेगा। इसके अंदर आपको 3.5 mm का जैक मिलने वाला है, 128 GB तक आप स्टोरेज कर सकते हैं। 4 GB का इसके अंदर आपको स्टोरेज मिलेगा, 512 MB RAM मिलेगा, वायरलेस FM के साथ HD calling है, और इसके अंदर आपको गूगल वॉइस असिस्टेंट भी मिलेगा, ये भी एक एडवांटेज है। इसका जो प्राइस है दोस्तों सत्ताईस सौ रुपये का इसका प्राइस है। इसके ऊपर जो एमआरपी मिलेगी आपको वो काफ़ी ज़्यादा मिलेगी, तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे, वन ईयर की रिप्लेसमेंट वारंटी के साथ है। चलिए अनबॉक्स करते हैं इस कमाल के फ़ोन को। सबसे पहले ओपन कर लेते हैं हम अपना बॉक्स। बॉक्स के अंदर में रखा मिलता है हमारा फ़ोन। फ़ोन हमने ब्लू कलर के अंदर मंगाया, काफ़ी अच्छा सा डिज़ाइन है, आप देख सकते हैं। इसका जो डिज़ाइन है काफ़ी बढ़िया है और इसके कीपैड्स वगैरह जो है वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी के अंदर, प्लास्टिक के अंदर है। यहाँ Video Calling का ऑप्शन है या डायरेक्ट पेमेंट्स का ऑप्शन दिया गया है। और फ़ोन की थिकनेस भी आप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा थिकनेस है इसके अंदर। बैक पे स्पीकर दिया गया है और यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है कैमरे का। एक मैगसेफ जैसी बड़ी सी रिंग बना दी गई है इस बटन फोन के ऊपर, जिससे इसका डिज़ाइन बहुत ही ज़बरदस्त हो जाता है। नीचे की तरफ दिया गया है हमें इसका 3.5 mm का जैक और पोर्ट चार्जिंग वाला। इसमें आपको Front कैमरा भी मिलेगा Video Calling के लिए। उसके बाद हम देख लेते हैं अदर एक्सेसरीज बॉक्स के अंदर। फिर मिलती है हमें बैटरी रखी हुई। बैटरी का जो इसके अंदर एमएच मिलने वाला है आपको वो अट्ठारह सौ एमएच मिलने वाला है। आप देख सकते हैं इसका 1800 mAh का बैटरी है। बैटरी बैकअप भी काफ़ी अच्छा होने वाला है इस बढ़िया से फ़ोन का। उसके बाद हमें मिलते हैं यूज़र मैनुअल पढ़ने के लिए। इसके साथ जितने सारे यूज़र मैनुअल है इतने तो किसी टच फ़ोन के साथ भी नहीं मिलते जितने हमें कंपनी ने इस बटन फ़ोन में दिया। हर एक लैंग्वेज में हर एक फीचर के बारे में डिटेल है यहाँ पे। उसके बाद रखा मिलता है हमें इसका चार्जर। चार्जर आप देख सकते हैं काफ़ी सही सा चार्जर है। हमें इसके अंदर यूएसबी चार्जर नहीं दिया गया है, कनेक्टेड चार्जर दिया गया है। इसके अंदर आपको माइक्रो यूएसबी का ऑप्शन मिलता है चार्जिंग के लिए और चार्जर की क्वालिटी भी काफ़ी सही है। इसका जो चार्जर है एक एम्पेयर का चार्जर है, यानी कि फास्ट चार्जिंग वगैरह तो इसमें इतनी नहीं है, लेकिन फ़ोन काफ़ी अच्छा है। चलो हम देख लेते हैं हम अपना फ़ोन। दोस्तों ये हमारा फ़ोन है, इसका बैक पैनल खोल लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या और अदर ऑप्शन है बैक पे, क्योंकि इसके अंदर बैटरी रिमूवेबल है। यहाँ पे मिलता है हमें एक मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन और यहाँ पे मिलता है कि नैनो सिम लगाने का ऑप्शन। ये डबल सिम नहीं है, Single SIM फ़ोन है। अब लगा लेते हैं हम इसमें अपनी बैटरी और ऑन कर लेते हैं इस कमाल के फ़ोन। दोस्तों फ़ोन हमारा ऑन हो रहा है, यहाँ पे jio की ब्रांडिंग के साथ है, jio के साउंड्स वगैरह भी काफ़ी लाउड है। इसके अंदर आपको लाउडनेस के अंदर तो कोई प्रॉब्लम होने नहीं वाली, क्योंकि इसकी जो क्वालिटी है साउंड की वो काफ़ी अच्छी सी लग रही है। यहाँ पे jio का लोगो आ रहा है, अभी ये फ़ोन ऑन हो रहा है। दोस्तों हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है, आप देख सकते हैं काफ़ी सारे फीचर्स इसके स्क्रीन पे ही दिए गए। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे jio स्टोर का ऑप्शन है, whatsapp भी इसके अंदर आपको प्री इंस्टॉल मिलता है, और JioTV, यानी कि आप टीवी की ज़रूरत नहीं है, फिर छोटे से बटन फ़ोन के ऊपर ही आप पूरा टीवी देख सकते हैं। यहाँ YouTube का ऑप्शन भी है। लगभग सारे स्मार्टफोन वाले मेन जो फीचर्स हैं वो इसके अंदर दे दिए गए हैं। जिन लोगों को बटन फ़ोन चलाना ज़्यादा अच्छा लगता है, स्मार्टफोन से दूर जाते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा फ़ोन है, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी अच्छे फीचर्स भी है, सोशल मीडिया भी है और काफ़ी ज़्यादा एंटरटेनिंग ऐप्स भी डली हुई हैं पहले से।
ये इसका मेन्यू है। मेन्यू के अंदर आपको फेसबुक भी प्री इंस्टॉल मिलती है, JioCinema भी प्री इंस्टॉल मिलता है, काफ़ी सारी एप्लीकेशन प्री इंस्टॉल मिलती है। जैसे कि आप चाहें तो अपना रिचार्ज वगैरह भी करा सकते हैं, न्यूज़ वगैरह भी इसी फ़ोन पर सुन सकते हैं। इंटरनेट का ऑप्शन भी दिया गया है इसके अंदर, आपको यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी दिया गया है, अगर आप चाहें तो कॉल भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। मेमोरी क्लीनर और गूगल असिस्टेंट भी। एक बटन फ़ोन में इतने ज़्यादा फीचर्स होना भी एक बहुत ज़बरदस्त बात है। यहाँ पे आपको JioSaavn मिलता है, अनलिमिटेड म्यूजिक आप सुन सकते हैं, jio के ऐप से आप रिचार्ज कर सकते हैं। Video Calling का ऑप्शन भी आपको दिया गया है इसके अंदर। और अगर आप चाहें तो इसके अंदर ऑनलाइन पेमेंट्स वगैरह भी कर सकते हैं JioPay से, यानी कि काफ़ी कमाल के फीचर्स कंपनी ने इसके अंदर प्रोवाइड कर दी हैं। अगर आप मैच वगैरह भी देखते हैं तो इसके अंदर आप स्कोर वगैरह भी डायरेक्ट देख सकते हैं, क्योंकि पहले से ही प्री इंस्टॉल्ड ऐप है। इसके जो फॉन्ट्स वगैरह हैं दोस्तों वो भी काफ़ी बड़े हैं, आप देख सकते हैं फॉन्ट्स वगैरह काफ़ी क्लियर है, काफ़ी बड़े, और साउंड वगैरह भी काफ़ी अच्छा है। एक बार इसके अंदर हम इंटरनेट भी चला के देख लेते हैं, क्योंकि इसके अंदर इंटरनेट का ऑप्शन भी। YouTube हमने खोल लिया इस फ़ोन में, YouTube चलने में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम आ नहीं रही। ये पुराने ज़माने की जैसे फ़ोन में कर्सर आता था वैसी टाइप का कुछ यूज़र इंटरफेस है इसके अंदर। ये हमारे YouTube खुल गया है इसके अंदर और काफ़ी ज़बरदस्त इसकी पिक्चर क्वालिटी भी। एक वीडियो वगैरह भी हम चला के देखते हैं इसके अंदर कि आपको कैसी इसकी पिक्चर क्वालिटी मिलती है। इसके अंदर आपको वॉइस सर्च का ऑप्शन भी मिलेगा, अगर आप चाहें तो राइट साइड पर क्लिक करके वॉइस सर्च भी कर सकते हैं, इसके अंदर डायरेक्टली वॉइस सर्च हो जाएगा। वीडियो क्वालिटी भी इसकी काफ़ी सही है, वीडियो क्वालिटी में भी आपको डिसअपॉइंटमेंट नहीं होने वाली इसके अंदर। राइट साइड पे क्लिक करके हमें काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि होम, शॉर्ट्स वगैरह भी आप डायरेक्ट देख सकते हैं इसके अंदर। जिन लोगों को शॉर्ट्स देखने में ज़्यादा मज़ा आता है वो डायरेक्टली यहाँ पे शॉर्ट्स का ऑप्शन भी है, डायरेक्ट शॉर्ट्स भी देख सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप फुल वीडियो देखें। दूसरा ऑप्शन मिलता है इसके अंदर whatsapp का, ये भी काफ़ी सही ऑप्शन है। जो लोग सोशल मीडिया थोड़ा यूज़ करते हैं और बटन फ़ोन में यूज़ करना चाहते हैं उनके लिए काफ़ी सही ऑप्शन है और परफेक्टली वर्क भी कर रहा है इसके अंदर। यानी कि इस फ़ोन के अंदर कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं आ रही, जो आप स्मार्टफोन में एप्लीकेशन चलाते हैं वो एप्लीकेशन चलने में। चलो इसकी सेटिंग में चलते हैं और देखते हैं कुछ अलग से फीचर के इसके अंदर क्या दिया गया है सेटिंग्स में। वैसे ज़्यादातर बटन फ़ोन की सेटिंग में ज़्यादा ऑप्शन होती नहीं, लेकिन इसके अंदर आपको एयरप्लेन मोड, वाईफाई वाईफाई का ऑप्शन भी दिया गया है। ये काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी अच्छे फीचर्स दिए गए हैं। और आप jio लोकेशन यानी कि जीपीएस वगैरह भी इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। मैपिंग वगैरह नहीं दी गई है, लेकिन जीपीएस का ऑप्शन दिया गया है। डिस्प्ले के लिए ब्राइटनेस वगैरह भी कम ज़्यादा कर सकते हैं, स्क्रीन लॉक भी दिए हैं, ऐप परमिशंस भी हैं इसके अंदर। यानी ये काफ़ी सारे फीचर ऐसे हैं जो कि बटन फ़ोनों में हमें इससे पहले देखने को नहीं मिलते। इसके अंदर आपको kaiOS मिलेगा, जिसका पूरा Operating System है वो kaiOS पे वर्क कर रहा है। और इस फ़ोन के अंदर आप चाहें तो सॉफ्टवेयर वगैरह भी अपग्रेड कर सकते हो। बटन फ़ोनों में सॉफ्टवेयर अपग्रेडिंग का ऑप्शन ये पहली बार देखा है मैंने, इससे पहले सॉफ्टवेयर अपग्रेडिंग का ऑप्शन बटन फ़ोनों में कभी नहीं आया। बैटरी का ऑप्शन भी मिलता है, यानी कि पावर सेविंग मोड वगैरह भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं, ऑटोमेटिकली ऑन ऑफ भी हो सकता है वो। तो एक काफ़ी अच्छा फ़ोन है बटन फ़ोन, जिसके अंदर काफ़ी सारे स्मार्टफोन वाले ऑप्शन है। कलर वगैरह इन्वेंट कर सकते हैं, इससे बिल्कुल ही कलर आपके चेंज हो जाएंगे। ये एक सारे फीचर स्मार्टफोन के थे, लेकिन अब इस बटन फ़ोन में मिलने लगे, यानी कि आने वाले टाइम में बटन फ़ोन बहुत ज़्यादा फीचरिस्टिक होने वाले हैं। तो दोस्तों एक बार इसका कैमरा भी देख लेते हैं। कैमरा भी काफ़ी सही सा है इसका, बटन फ़ोन के हिसाब से काफ़ी सही है, क्लियरिटी वगैरह भी ठीक ठाक है। जूम वगैरह हम करके देखते हैं, हमारा फ़ोटो जूम हम कर रहे हैं इसका, लेकिन ज़्यादा जूम करने से पिक्चर फट रही है।
बटन फ़ोन के हिसाब से ठीक कैमरा है, लेकिन ज़्यादा एक्सपेक्टेशन न रखें इसके कैमरे से। Video Calling वगैरह आप करना चाहें तो वो भी आपकी प्रॉपरली हो जाएगी, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। ओवरऑल सारे फीचर्स की बात करें तो इसके अंदर आपको 2.4 इंच का डिस्प्ले मिलने वाला है, T F T L C D। Camera इसका 0.3 यानी ऑलमोस्ट वीजीए कैमरा है, kaiOS मिलेगा इसके अंदर आपको। और फीचर्स वगैरह तो आपने देख ही लिए कितने ज़्यादा इस फ़ोन के अंदर। अट्ठारह सौ एम एच का बैटरी मिलेगा इसके अंदर आपको, थ्री पॉइंट फाइव एमएम का जैक भी मिलेगा, माइक्रो यूएसबी कनेक्टर के साथ है। फोर जी बी इसके अंदर आपको स्टोरेज मिलेगा, फाइव ट्वेल्व एम बी इसके अंदर आपको रैम मिलेगा। ओवरऑल आपको ये फ़ोन कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। सत्ताईस सौ रुपये इसका प्राइस है, लगभग काफ़ी ज़्यादा प्राइस है इस फ़ोन का एक जनरल बटन फ़ोन से, लेकिन नोकिया वगैरह के फ़ोन तो इससे भी ज़्यादा महंगे होते हैं और उनमें इतने फीचर्स भी नहीं होते। आपको ये फ़ोन कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वैसे मुझे ये फ़ोन काफ़ी अच्छा लगा, इसकी जो डिज़ाइनिंग वगैरह वो भी काफ़ी रफ एंड टफ है, आप देख सकते हैं। इसके कीपैड्स वगैरह भी काफ़ी ज़बरदस्त है। वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों लाइक ज़रूर करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें बिना बिल्कुल ना जाए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग या कंपेरिजन के साथ।